आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हाय स्टूडेंट, यहाँ पे क्वेश्चन में दे रखा है कि why do bodies of small mass requires small effort to bring them into motion. ठीक है, तो Newton first law of motion पे बेस्ड ये क्वेश्चन है। ठीक है, इस क्वेश्चन को समझने से पहले हम लोग Newton first law of motion को थोड़ा सा समझ लेते हैं। ओके, उसके बाद इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन निकालेंगे। Okay, so according to Newton first law of motion, अगर कोई बॉडी, ठीक है, रेस्ट पे है, ठीक है, अगर बॉडी रेस्ट पे है तो will continue its state of rest until and unless an external force is applied. ठीक है, अगर इस बॉडी के ऊपर बाहर से कोई भी एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई नहीं करेंगे, ठीक है, तो इसका जो स्टेट है rest position, rest state, okay, उस स्टेट को मेंटेन करेगा, ठीक है, रेस्ट पे ही रहेगा हमेशा के लिए। ठीक है, वाइल अगर कोई बॉडी मूव कर रहा है, ठीक है, कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा है, ठीक है, तो अगर इसके ऊपर बाहर से कोई भी फोर्स अप्लाई नहीं करेंगे तो ये कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करता ही रहेगा, ठीक है, इनफाइनाइट टाइम तक। ओके, तो ये होता है न्यूटन का first law of motion. And Newton ने ये बताया था कि ये ऐसा क्यों होता है, इसके पीछे लॉजिक क्या है। तो इसके पीछे जो लॉजिक है वो है इनर्शिया ऑफ मास। ठीक है, अगर ये मास है, ठीक है, तो इससे एसोसिएटेड इनर्शिया होता है जो कि स्टेट के चेंज होने का अपोज करता है। ठीक है, इसका स्टेट क्या है, रेस्ट। ठीक है, अगर हमको इसको motion में लगन लाना है, ठीक है, तो हमको बाहर से फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा। ठीक है, तो इसके स्टेट को चेंज करने वाला, चेंज करने का जो अपोज करेगा, ठीक है, उस प्रॉपर्टी को बोलते हैं इनर्शिया ऑफ दिस बॉडी। ठीक है, एंड उसी इनर्शिया को ओवरकम करने के लिए हम लोग यहाँ पे फोर्स अप्लाई करते हैं, तो ये आगे motion में आता है। ठीक है, तो यहाँ पे दे रखा है क्वेश्चन में कि अगर कोई छोटा ब्लॉक है, छोटा बॉडी है जिसका मास छोटा है, ठीक है, तो उसको हम लोग को motion में लाना है तो कम एफर्ट अप्लाई करना पड़ता है। वाइल अगर कोई बड़ा मास है, ठीक है, उसको अगर motion में लाना है तो ज़्यादा एफर्ट अप्लाई करना पड़ता है। ऐसा क्यों? ठीक है, तो यहाँ पे सिंपली देख सकते हैं कि ये होता है इनर्शिया की वजह से। स्टेट के चेंज कर, स्टेट के चेंज होने का अपोज कौन करता है, इनर्शिया। ठीक है, एंड जो इनर्शिया होता है, ठीक है, this is directly proportional to mass of the body. Okay, now जिसका मास कम उसका इनर्शिया होगा कम। ओके, सो इस कम फोर्स पे ही इसका स्टेट चेंज हो जाएगा। वाइल जिसका मास होगा ज़्यादा, ओके, उसका इनर्शिया होगा ज़्यादा। ओके, सो ज़्यादा मास वाले पे हम लोग को हैवी अमाउंट का फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा अगर इसके स्टेट को चेंज करना है तो। ठीक है।
दूसरा लॉजिक है कि अगर ये रेस्ट पे है, ठीक है, अगर कोई भी बॉडी रेस्ट पे है, ठीक है, तो अगर इसको हम लोग को motion में लाना है, ठीक है, तो इसका वेलोसिटी चेंज करना पड़ेगा। ओके, नाउ वेलोसिटी चेंज होगा यानी कि इसके अंदर एक्सेलरेशन आएगा। ओके, सो हम लोग को इसको एक्सेलरेशन प्रोवाइड कराना पड़ेगा तभी जाके इसका स्टेट चेंज होगा, यानी कि रेस्ट से ये motion में आएगा। ओके, नाउ एक्सेलरेशन फोर्स और मास के बीच में क्या रिलेशन होता है? Force is equal to mass of the body into acceleration of the body. Okay, now अगर मास का वैल्यू ज़्यादा है, ठीक है, तो हम लोग को ज़्यादा फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा इसको motion में लाने के लिए। अगर मास का वैल्यू कम है, ठीक है, तो हम लोग को कम फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा इसको motion में लाने के लिए। ओके, सो ये दूसरा लॉजिक कि अगर हल्का मास है, ठीक है, स्मॉल मास है, तो उसको स्मॉल एफर्ट लगा के हम लोग उसके स्टेट को चेंज कर सकते हैं, वाइल अगर हेवी मास है तो उसके लिए हम लोग को हेवी एफर्ट लगाना पड़ेगा। Okay, so I think the explanation is clear to you. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।